हेलो मेरे पेरे बच्चों आप लोगों का टेक्निकल क्लास बहुत-बहुत स्वागत करता है मैं बबलू सिंग आप लोगों को एलाक्रिकल एंजिनियरिंग में दो पेपर जो की इंपॉर्टेंट पेपर है उसको डिसकस करने वाले हैं और पिछले गत बड़सों से मैंने ये काम करते हुए आया है जो कि आप लोगों को इसका एक्स्प्रियंस्ड वाला कंटेंट मिलने वाला है आप लोगों को बस ये करना है कि इस वीडियो को जादा से जादा लोगों में सेर कर देना है और कुछ नहीं हैं अच्छा लगेगा आज हम लोग कुछ सिलेबस के बारे में और हमारा जो पेपर्स हैं कौन गों से पेपर्स हैं उसके बारे में जानकारी लेने वाले हैं कि मेरे पैरे बच्चों हम लोगों को पांच पेपर पढ़ने होते हैं हर एक सेमेस्टर में जो कि थार्ड समेस्टर में जितने भी बच्चें इलाक्रिकल के हैं उसको पांच पेपर है पहला है इंट्रोडक्शन टू अलाक्रिक पावर जनरेशन सिस्टम इसके लिए आपको अलाक्रिचर मीलेंगे इलाक्रिकल सर्किट इसके लिए आपको अलाक्रिचर मीलेंगे Electrical and Electronics Measurement ये जो आपको सब्जेक्ट में दिख रहा है ये मिजर्मेंट का सब्जेक्ट और साथ में जो चार नंबर में सब्जेक्ट है मोटर्स जिसको हम लोग मसीन के नाम से जानते हैं ये दो पेपर मेरे नाम में रहेगा अर्थात हम उसको डील करेंगे और ये जो पेपर है ये पेपर हम पढ़ाएंगे अर्थात बबलूसर पढ़ाएंगे आपका चाहता आप लोगों का पसंदीदा है ना है भी और बहुत दिनों से मैंने इस पे काम करा है इसलिए आप लोग एडिमिशन के रूप में हमेशा हम यही बात कहते हैं जादा से जादा कंटेंट अगर दि लेना है तो टेकनिकल क्लास बेस्ट है मिजर्मेंट हो गया और मोटर्स हो गया एंड ट्रांस्फोर्मर्स यह दो पेपर हम डिल करेंगे और यह भी अलग दूसरी टीचर लेंगे तो दो पेपर मेरा है अब फिर उसके बाद अलग से तीन टीचर अलग होंगे मतलब अर्था चार टीचर जो है आपका इस सिलेबस को खदम करने बाले है और चार टीचर आप लोग जानते हैं कि अलग-अलग गर्दी टीचर आपको सजेस्ट करें हर एक का ब्रांच के लिए या एक ही ब्रांच के लिए तो कितना ज़्यादा इंपोर्टेंट्स होता है उसका आप समझ सकते हैं आप लोग बच्चे तो हैं नहीं तो अभी हम लोग क्या करने बाले हैं कि यह जो electrical and electronics measurements है इसके बारे में discuss करना है इसके syllabus को देखना है और देखना है कि क्या क्या चीजें हम लोगों को पढ़ना है और कैसे पढ़ना है क्या वही तरीका होना चाहिए जो पुराने जमाने में पढ़ते थे क्या वही तरीका होना चाहिए जो कि अधर ट्यूशन में होता है नई आपको बिल्कुल अलग टाइप के content मिलने वाले हैं आपको बिल्कुल अलग टाइप के प्रकिरिया से गुजरना पड़ता है ये चीज़ हम लोग देखेंगे इस समेस्टर में आप एक बार टेक्निकल क्लास के अंदर जूर करके देखें आपको मज़ा आएगा और इतना मज़ा आएगा कि आप क्या ने सकते हैं तो चलिए हम लोग आप सिलेबस के बारे में बात क अनधी देर शुआ करते हैं एक होता है सिलेबस को ही कदम कर देना जो उसको खदम कर देना कि खदम करने का मतलब उसके बारे में कुछ नहीं जान रहे हैं और हम लोग जो अभी टेक्निकल K serve यह करते हैं यह क्या करते तो पहले बार तो एक बार शुभ्बत पूरा खटम करेंगे बिसरा बार इसका रीवीजन होता है और तीसरा कर में इसके कारण तीन बार Sultan होगा कर यह स्लियर कैसे खतम होता है कि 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 इस दिन में होगा है मैंप सीलिवश का जो खतम होला होता है वो 20 से 25 दिन पहले आपका को जाएगा ईक्साम के 20-15 दिन पहले खतम हो जाएगए हैं और सुब रूरी बिजन होता है वो 10 दिन 2 12-15 दिन ऐसे करके हो ठीक है तो यह चीज़े आप लोगों को यहां पर मिलने वाले हैं अब हम लोग आज यह देखेंगे इस सेशन में कि लाक्ट्रिकल एंड लाक्रानिक्स मिजर्मेंट में क्या क्या चीज़े पढ़नी हैं क्या चीज़े हमें देखना है है ना क्या सिलेबस है इस इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं यह आपका मिजर्मेंट का टॉपिक है सतर नंबर का आता है आप लोग जानते भी है सारा चीज़ यह सब बाते आप लोगों को पता हो इसमें 6 यूनिट है और इस 6 यूनिट में क्या क्या पढ़ना है हमें देखना है ठीक क्या है कि कहते किसको है उसका basic क्या क्या चीज़े पड़नी होती है ये सारे चीज़ें हम लोगों को पड़ना है तो measurement एक ऐसा कि सब्जेक्ट है electrical engineering का और electronics engineering का भी कि नाक्ट्रानिक्ष में भी measurement हमीं पढ़ाएंगे और लाक्रिकल में भी मिजरमेंट हमी पढ़ेंगे यह एक ऐसा सब्जेक्ट है जो किसी भी चीज को कंपेर करने में एक ही तरह के चीज को कंपेर करने में मदद करता है इसमें क्या-क्या पढ़ना है तो measurement का मतलब समझ में आ गया होगा कि measurement जो है न यह comparison है measurement is nothing but comparison और वो भी same kind का same परकार का physical quantity के साथ जैसे अब बोलोगे कि यह सर क्या बोल रहा है same time same परकार का measurement का मतलब आप समझें कि measurement means comparison हो गया और comparison किसका होगा तो same type के physical quantity same type का physical quantity जैसे अगर यह दी mass है तो उसको mass के साथ ही comparison करेंगे जैसे 0 kg अगर दी हम यह लिखें और यहां 10 kg लिखें तो same परकार के quantity को लिखते हैं यह same तरह के measurement का मतलब होता है comparison comparison का मतलब होता है तुलना तुलना करते हैं same type के physical quantity पी क्यू का मतलब हो गया physical quantity जैसे mass है तो mass से ही करेंगे distance है तो distance से ही करेंगे अगर यह दी volume है तो volume से करेंगे पतलब कोई भी चीज़ अगर दी है तो same kind से comparison को ही हम लोग measurement कहते हैं चलिए आज जो है हम लोग देखेंगे कि measurement में पढ़ना क्या क्या है तो measurement कहते किसको है इसका significance क्या है इसका महत तो क्या है क्यूं पढ़ते है measurement measurement इसलिए पढ़ा जाता है ताकि एक से एक दूसरे के साथ comparison कर सके इसलिए पढ़ा जाता है इसमें हमको units पढ़ना है चुकि जब भी measure करा जाता है किसी भी चीज़ को तो आप देखेंगे कि mass को जब measure करते हैं तो उसको लिखते हैं जैसे 10 kg लिखे तो यहाँ पर एक number लिखते हैं और उसके बाद यहाँ unit लिखा जाता है तो measurement पढ़ने के लिए हमें number और unit दोनों की अवस्कता होती है यह number जो है यह परिनाम को दिखाता है magnitude को दिखाता है और unit यह जो kg है यह unit उस physical quantity के unit को दिखाता है वही units के बारे में पढ़ना है कितने तरह के होते हैं वो पढ़ना है physical quantity पढ़ना है physical quantity दो तरह का होता है एक fundamental quantity होता है और एक जो होता है direct quantity है उसको भी पढ़ना है and standards classification of instrumentation system और instrumentation system का किस-किस तरीके से हम लोग अब चुकिए measure करें जैसे mass measure करा distance measure करा तो उसके लिए एक instrument पढ़ते हम लोग उसके लिए instrument की जरूरत होती है जैसे scale हो गया तो distance measure करते है लंबा ही करते है चुड़ा ही करते हैं गार आहीं करते है करेंच करने के लिए तो उसके लिए device होता है किसी भी physical quantity को measure करने के लिए instrument की जरूरत होती तो वह instrument कितने तरके होते हैं तो तो नल टाइप होता है, डिफ्लेक्शन टाइप होता है, एफसॉल्यूट होता है, सकेंडी इस्टुमेंट होता है, एनलोग, डिजिटल, यह सारे इस्टुमेंट होता है, Oh Ugh कि इस्तीर अबस्ता में उसका कैसा इसा होगा मुद्ऩरिस्टिक होगा दैनेमिक जब वर्क कर रहा होता है तो उससलें में कैसा के बालflower कोई भी इस्तूमेंंट अब ही तक हैसा नहीं बना है जो कि हन्डेट परशनट इसेंस हो तो उसमें कुछ न कुछ तूटियां आज आती है जिसको हम लोग error कहते है calibration इस instrument का कैसे जाज करते हैं इसका जरूरी क्यों पड़ा calibration का और इसका procedure क्या है किस-किस तरीके से हम लोग जाज करते हैं ये भी हम लोगों को देखना है classification of measuring instrument और वो measuring instrument का कैसा कैसा classified करा गया एक तो उपर में classification हम लोगों ने करा ये instrument system का अब ये measuring instrument कितनी तरह के होते हैं जैसे indicating instrument, recording instrument, integrating instrument essential requirement of an integrating, indicating instrument indicating instrument किसको बोलते हैं तो ऐसा instrument जो सिर्फ जिस time में measure कर रहे हैं उस time में measure करके हमें magnitude दे तो indicating instrument, recording जो record कर दे, मतलब जब measure कर रहे हैं उस time में भी बताए और जब measure नहीं भी कर रहे हैं तब भी बताए दे तो उसको recording instrument कर दे, integrating, integrating किसको बोलता है, जो record करने के बाद, फिर वहीं से start अगर्दी करें और जोडना start कर दे, जैसे आज अगर्दी हमने 20 unit बिजली खपत करा मालो, 20 unit बिजली खपत करा, और अगले दीन जो start होगा unit, तो ये सब जूडते चला जाएगा, तो 20.1, 20.2, 20.2, इस तरे इस तरे ये जूडते चला जाए, तो ये instrument भी होता है, जैसे energy meter है, तो energy meter integrating instrument होता है, ये जोडते चले जाता है, जो भी quantity है, उसको जोडते चला जाता है, चाहिए वो off condition, जब ये measure कर रहा होता है, उस time में भी जोडता है, और जब measure नहीं करता है, चुकि integrating instrument energy meter हो, तो लगातार measure करते रहता है, तो लगातार जोडते चले जाता है, अगला essential requirement of an indicating instrument, indicating instrument का कौन कौन सा requirement है, ये हमें देखना है, फिर जब हमने यहां से यहां तक मे सिर्फ basic पढ़ा, ये basic जब खतम कर लेंगे, तब हमें measurement of voltage and current परण है, जिसमें कि DC voltage में, voltage को कैसे measure करेंगे, ये देखेंगे, और current को कैसे measure करेंगे, ये भी देखेंगे, unit 2 में, जैसे ammeter है, DC ammeter है, तो ये DC current को measure करने का काम करेगा, DC voltmeter है, इसके basic multi-range concept of loading effect and sensitivity पढ़ना है, किसका, voltmeter का, फिर उसके बाद AC voltmeter rectifier type का पढ़ना है, जो की AC voltage को measure करने का काम करता है, फिर CT, इसको बोलता है current transformer, PT का मतलब होगी है potential transformer, CT current को measure करने का काम करता है, high current को, और PT जो है high voltage को measure करने का काम करता है, फिर उसके बाद इसके construction working और इसका application पढ़ने, फिर clamp parameter ये current को measure करने का, high current को measure करने का काम करता है, clamp parameter इसको भी हम लोगों को देखना है, तो ये जो second unit है, ये unit आपका पूरा का पूरा क्या है भई, voltage और current को measure करने के लिए, जब voltage और current को measure कर लेंगे, तब हम power का measure करेंगे, unit 3 में power को measure करने के लिए, हमें PMC, permanent magnet पर्मनेंट मैगनेंट मोबिंग ईरन का इस्तिमाल करेंगे इसके का दिल्कानाय तुर यह थैसके यम्ला автом स्वाइड Cat के range को कैसे बढ़ाएंगे P T का इस्तमाल करके आप dynamometer के range को कैसे बढ़ाएंगे और dynamometer में क्या क्या Error आते हैं और उसका compensation कैसे करते हैं अरताथ उसका उपाय उस error को घत कैसे करते हैं वोगी हम लोक हम लोग देखेंगे यह ओगिया DC Répी सी एकीट पावर के लिए आपयदे करेंगे 3 वाट मेंटर मेताद से क्युंकि वाट मीटर किसको मिजर करता है तो पाबर को तो इसमें 3 तरह के हैं वाट मीटर में जया हैं आए त्री वाट मीटर में ज starring आइफ और आपका फेक्टर का effect क्योंकि AC में power होता है power factor होता है power factor का effect 2 watt meter पर क्या पड़ता है यह हमें देखना पड़ेगा maximum demand indicator यह एक अलग चीज़ है कि आखिर power factor के लिए कितना demand तक indicator का इस्तमाल हम लोग करते हैं वो भी हम लोग देखेंगे यह instrument type में आता है जब यह हो जाएगा तब हम लोग पढ़ेंगे power हो गया तो अब energy का measurement हम लोग करने के लिए सिखेंगे तो energy कौन मिजर करता है तो बोलोगे energy meter energy meter दो तरगा होता है एक single phase होता है एक three phase energy meter होता है इसका construction पढ़ेंगे इसका working principle errors जो energy से खदम करते हैं उसको भी हम लोग देखने वाले हैं अगला जो एक कैलिब्रेशन और सिंगल phase electronics energy meter using direct loading direct loading के मदद से कैलिब्रेशन single phase energy meter का हम लोग जांच कैसे करेंगे यह हम लोग देखेंगे आगे देखेगा unit 4 हो गया unit 5 में क्या पढ़ना है unit 5 और 6 यह दोनों एक दूसरे से related है circuit parameters जैसे circuit parameters में क्या क्या आता है जैसे हो गया resistance capacitance inductance इसको measurement करने के लिए CRO पढ़ना है cathode ray oscilloscope और फिर other meters भी पढ़ना है और बहुत सारे मीटर जो छोटे-छोटे मीटर से हैं उसको भी हम लोग unit 6 में पढ़ने वाले हैं जैसे measurement of resistance हमने पढ़ा था कि circuit parameter में आता है resistance capacitance और inductance जिसमें resistance को मिज़र करने के लिए low resistance को मिज़र करने के लिए करेंगे मेडियम रेजिस्टेंस बोल्ट मीटर आ मिटर में फिर उसके बाद हाय रेजिस्टेंस मेगर और मीटर और मीटर भी दो तरका होता है स्रीज और संट इसको में लोग देखने वाले हैं measurement of inductance यूजिंग एंडर्शन बिरिज यहां तक तो resistance मीज़र करा फिर उसके बाद inductance हम लोग यूज करेंगे मीजर करेंगे एंडर्शन बिरिज के मदद से नो डेरिवेशन और फैजर डियागरम लेकिन हम डेरिवेशन कराएंगे इसमें और इसका फैजर डियागरम भी बनाएंगे त्यूंकि लेबल हम लोगों का हाई होता है और जब तक तुम भीड से हट करके नहीं पढ़ोगे तब तक सेलेक्शन जल्दी नहीं होने वाला है विजुलाइज अर्था सेंट्रलाइज होने के लिए आपको नया चीज़ सीखना पड़ेगा और दूसरे से हट के सीखना पड़ेगा और यह सिर्फ टेक्निकल क्लास में ही मिलता है पढ़ाने कर क्या तरीका होगा हम बताएंगे सियारो कैथोड्रे औसिलो इसको पढ़ना है फिर उसके बाद डिजिटल स्टोरेज औसिलो इसको बेसिक ब्लॉक डाइग्रम इसको वर्किंग कैथोड रेट्व बहुत इंपोर्टेंट है और इसके अंदर आने बाले जितने भी चीज़े हैं सियार्टी के अंदर चाहँ वह लाक्रोस्टेडिक डिप्लेक्शन हो वर्टिकल एंप्लिफाइर हो टाइम बेस जनेरेटर हो हो और जेंटल एंप्लिफाइर हो मिजर्मेंट और बॉल्टेज टाइम पिरियेड फ्रिक्वेंसी फेज एंगल डिले लाइन और इसका स्पेसि है कि शी होगा कि टे सारा का सारा मिजर करके देकं यह लेकि chem कन अंट है अदर अधर मीटर में इसक 맛있어요 मतिमीटर हो गया यह lcr भी star आपने देखा होगा digital multimeter भी आपने देखा होगा देखा था लेकिन अब पढ़ना है कैसेस का construction होता है LCR meter LCR का मतलब होता है inductance, capacitance और resistance को measure करने वाला meter frequency meter दो तरका होता है एक ferromagnetic होता है एक western type होता है यह दोनों पढ़ना है जो frequency को measure करने का काम करता है फिर face sequence indicator यह क्या करता है यह phase के sequence को बताता है कि phase sequence R,Y,B B,Y,R है ना Y,R,B है कैसा phase phase sequence है यह मेरा phase sequence indicator बताता है तीन phase होता है R,Y,B,B,Y,R Y,R,B तो यह थिरी phase के phase sequence को बताने का काम करता है phase sequence indicator नामी देख रहोगा phase sequence indicator सेक्ष की सिक्वेंस में फेस्ट है यह कंग करने का मिजर करने का काम करता है यह सिंगल में और थ्री फेज होता है दोनों डाइनमोमेटर टाइप्स का पड़ना है वो जो डाइनमोमेटर हमने पहले बात करा था वही सिन्क्रोस्केटॉप यह बाइलंसिंग बताता है किसके जो भी चीज हम लोग लगाते हैं कि इसे एब नहों प्रकार का इныхट ही है मेरा सिन्क्रोस्कोपinea पीड हैंगे इनरजि मिटेर ही हैं यहँत कर दो सिग्नल जन्रेटर सिग्नल को कैसे जन्रेट करा जाता है इसका नीट क्यों पड़ा इसका वर्किंग क्या इसका बेसिक ब्लोग डियाग्राम और एक होता है फंसन जन्रेटर फंसन जन्रेटर भी हम लोग इसका नीट इसका वर्किंग और बेसिक ब्लोग डियाग्राम फंसन of symmetry ठीक है तो यह 6 unit है बच्चों और 6 का 6 unit हम लोगों को अच्छे से पढ़ना है ठीक है तो thank you मिलते है next video में और हो सके तो जल्दी से जल्दी आप लोग admission लेने की कोशिस करें और इस video को अपने दोस्तों के साथ share करें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है यह चीज आप लोग देख चुके अब next topic में हम लोग क्या करेंगे next video में हम लोग इसके syllabus के बारे में एक एक करके धीरे धीरे starting से हम लोग पढ़ने की कोशिस करेंगे इसका basic पढ़ेंगे पह बोले बिल्कुल लेना भी चाहिए अच्छे tuition में एड़ेशन लेना ज़रूर सुनिएगा कैसे हम लोग पढ़ाने का क्या tactics होगा मेरा सबसे पहले subjective जो की मेरा topics होंगे वो पढ़ाएंगे वो topic जैसे माल लिजे कि मैंने error पढ़ाया errors पढ़ाया error में important topics important point क्या है यह हम लोग देखेंगे जब error का important point हम लोग देख लेंगे तब उसके बाद इसका objective हम लोग कराएंगे अर्थात आपका है तो जो भी topic हम पढ़ाने जा रहे हैं उसका important point और फिर उससे related objective जो पूछे गए है जो various exam में competitive exam में या फिर कोई भी exam में पूछे गए हैं उसको हम लोग कराने की कोशिस करेंगे तो यह third semester का अगर यदि selection जल्दी लेना है तो third semester में आपको technical class third semester से लेकर के six semester में तक technical class में रहना ही होगा आना ही पड़ेगा आज आओ अगले semester में आओ आना ही पड़ेगा यह हम लोगों को confidence है और कितना confidence है हम लोग अभी तक जानते हैं और इतना दिन से करते हुए आएं तो technical class के application को download किजिए application play store में जाएंगे play store से technical class में लिखना है classes और उसके बाद वहाँ से लिख करके उस application को download करेंगे उसमें जो भी आपको दिकतें आ रही होगी admission लेने में दिकते आ रही होगी तो उसमें number जो होंगे उस number पर आप call कर सकते हैं तो thank you बच्चों मिलते हैं आप लोगों से यही गुजारिस करेंगे कि इस वीडियो को जादा-जादा share करें अपने दोस्तों के साथ अपने जितने भी कलीग हैं college के हो relations में हो जो की डिप्लोमा कर रहा है electrical engineering से आप लोग वहां तक पहुचाएं और जल्दी से जल्दी admission टेक्निकल क्लास के अंदर गर्द जो नहीं लिए admission वो जल्दी से जल्दी admission ले या कई दूसरे जगह भी ले लिए हैं तो कोई बात नहीं है आप टेक्निकल सुरियो में बाइब